नमस्ते दोस्तों MotorBeam हिंदी में आप सबका फिर से स्वागत है। अब जहाँ तक इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की बात होती है तो इन गाड़ियों की डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ रही है और अच्छी बात यह है कि इंडियन मार्केट में बहुत सारे नए नए ऑप्शंस आ रहे हैं इलेक्ट्रिक फोर व्हीलर्स के सेगमेंट में। अब टाटा टियागो आ गई थी दो तीन महीने पहले इंडियन मार्केट में और ये गाड़ी की प्राइसिंग बहुत बढ़िया है, गाड़ी को काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है। लेकिन अभी इंडिया की most affordable car Tiago EV है, लेकिन इसकी कोई मेजर कॉम्पिटिटर तो नहीं है, कोई डायरेक्ट कॉम्पिटिटर नहीं है। लेकिन फ्रेंच ऑटोमेकर Citroën ने इंडियन मार्केट के लिए E C three finally officially reveal कर दी है और ये गाड़ी डायरेक्टली कंपीट करेगी Tata Tiago EV के साथ। तो आज के इस वीडियो में मैं Citroën ëC3 और Tata Tiago EV दोनों के स्पेसिफिकेशंस को कंपेयर करूंगा और अगले हफ्ते दोनों गाड़ियों का एक प्रॉपर डिटेल कंपैरिजन वीडियो भी अलग से आ जाएगा। लेकिन शुरू करने से पहले आप सबको पता है कि आपको क्या करना है, MotorBeam हिंदी को सब्सक्राइब करना है और वीडियो को भी लाइक करना है। सबसे पहले हम बात कर लेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज की, जो है इलेक्ट्रिक कार की रेंज। Tata Tiago EV में आपको दो बैटरी पैक ऑप्शंस मिल जाते हैं। जो most preferred battery pack variant है वो ऑब्वियसली टॉप एंड वेरिएंट है, जिसमें आपको 24 किलोवाट आवर की बैटरी मिल जाती है और इसमें आपको 315 किलोमीटर की क्लेम्ड रेंज मिल जाती है। रियलिस्टिकली ये गाड़ी करीबन 200 किलोमीटर की रेंज आराम से कर लेती है। इसके बाद आती है Tata Tiago EV की छोटी वाली बैटरी पैक, जिसमें आपको 19.2 किलोवाट आवर की बैटरी मिल जाती है और इसमें आपको क्लेम्ड रेंज मिलती है 250 किलोमीटर की, यानी कि रियलिस्टिकली इसमें भी आपको 160 170 की रेंज आराम से मिल जाएगी। अगर हम Citroën ëC3 की बैटरी पैक की बात करें तो इसमें आपको बड़ी बैटरी पैक मिल जाती है 29.2 किलोवाट आवर की और इसमें आपको ज्यादा क्लेम्ड रेंज मिल जाती है 320 किलोमीटर की। रियलिस्टिकली मेरे हिसाब से ये गाड़ी भी 200-210 किलोमीटर की रेंज आराम से दे देगी और रियल वर्ल्ड डिफरेंस में इतना ज्यादा फर्क नहीं होगा। अब जहां तक पावर की बात होती है तो Tata Tiago EV में आपको 74 हॉर्स पावर मिल जाता है और इसमें आपको 114 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क मिल जाता है। इन कंपैरिजन आपको Citroën ëC3 में 57 हॉर्स पावर मिल जाते हैं, लेकिन इसमें आपको ज्यादा टॉर्क मिलता है 143 न्यूटन मीटर्स का। दोनों कार्स में ऑब्वियसली आपको ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन मिल जाता है और Citroën ëC3 का 0 टू 60 क्लेम्ड टाइम है 6.8 सेकंड्स और ये गाड़ी की टॉप स्पीड है सिर्फ 107 किलोमीटर पर आवर। इन कंपैरिजन आपको Tata Tiago EV में 120 की टॉप स्पीड मिल जाती है। अब अगर हम चार्जिंग की बात करें तो दोनों कार्स को ऑब्वियसली स्लो चार्ज करने में काफी टाइम लग जाता है और अगर आपने नॉर्मल 3.3 kW का चार्जर यूज किया तो दोनों कार्स को चार्ज करने में करीबन 9-10 घंटे लग जाएंगे। अगर हम डीसी फास्ट चार्जिंग की बात करें तो दोनों कार्स को आप काफी फास्ट चार्ज कर सकते हैं और एक घंटे में आपको मतलब 10% से 80% की बैटरी तो आराम से मिल जाएगी। अगर हम होम चार्जिंग ऑप्शंस की बात करें तो दोनों कार्स के साथ आपको एक स्टैंडर्ड होम चार्जर भी गाड़ी के साथ मिल जाएगा। Tata Tiago EV में आपको एक सिटी मोड मिलता है और एक स्पॉट मोड मिल जाता है। इन कंपैरिजन Citroën ëC3 में आपको एक नॉर्मल मोड मिलता है और एक इको मोड मिल जाता है। अगर हम डायमेंशंस की बात करें तो Citroën ëC3 Tata Tiago EV से लंबी है, चौड़ी है और ऊंची भी है और Citroën ëC3 का व्हील बेस भी Tata Tiago EV के व्हील बेस से थोड़ा ज्यादा लंबा है। जहां तक सेफ्टी फीचर्स की बात होती है तो दोनों कार्स में आपको दो एयरबैग्स मिलते हैं, दोनों में आपको एबीएस मिल जाता है और आइसोफिक्स चाइल्ड सीट माउंट्स भी मिल जाते हैं। इन एडिशन टू दिस आपको Tata Tiago EV में ITPMS भी मिल जाता है और इसमें आपको एक 4 स्टार की सेफ्टी रेटिंग भी मिल जाती है।
अगर हम दोनों कार्स के इंफोटेनमेंट सिस्टम की बात करें तो Citroën ëC3 में आपको 10 इंच की स्क्रीन मिल जाती है और इसमें आपको एक नॉर्मल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाता है with a digital display. In comparison आपको टियागो में 7 इंच की स्क्रीन मिल जाती है, लेकिन इसमें आपको ज़्यादा स्पीकर्स और ट्वीटर्स मिल जाते हैं। टियागो में भी आपको एक फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाता है जो थोड़ा ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आपको शोकेस करता है। Tata Tiago EV में आपको लेदरेट सीट्स मिल जाती है with adjustable front headrest. Citroen C3 में आपको फैब्रिक सीट्स मिल जाती है with fix headrest. Tata Tiago EV में आपको कुछ कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स भी मिल जाते हैं ओवर the Citroën ëC3। इसमें आपको एक कूल्ड ग्लो बॉक्स मिल जाता है, इसमें आपको एक रिवर्स पार्किंग कैमरा मिल जाता है और इसमें आपको एक स्टार्ट स्टॉप बटन भी मिल जाता है। ये सब फीचर्स Citroën की ëC3 में नहीं आते। अब हम लोग Citroën ëC3 को बहुत ही जल्द चलाने वाले और इसका एक डिटेल्ड वीडियो आ जाएगा MotorBeam और MotorBeam हिंदी पे, और उसके बाद एक डिटेल्ड कंपैरिजन भी आ जाएगा Tiago EV के साथ। तो MotorBeam हिंदी पे बने रहे और मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताएं कि आप ये दोनों ईवीज में से कौन सी खरीदेंगे और क्यों।